हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. मैं आपकी फ्रेंड श्रद्धा। दोस्तों आज मैं फिर से आ गई हूँ एक नई वीडियो के साथ, एक नई रेसिपी के साथ। तो दोस्तों प्लीज़ वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा और अगर आपको रेसिपी अच्छी लगेगी तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिएगा और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपकी रेसिपी कैसी लगी। और अगर चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और साथ ही साथ पास में बने हुए बेल बटन को प्रेस करना मत भूलिएगा, जिससे मेरी कोई भी नई रेसिपी की नोटिफिकेशन आप तक जल्दी से जल्दी पहुँच सके। तो आइए देर न करते हुए रेसिपी शुरू करते हैं। तो दोस्तों लॉकडाउन चल रहा है, हम सभी अपने घर में हैं और इस लॉकडाउन में हम सबसे ज़्यादा मिस कर रहे हैं बाहर का खाना। तो क्यों ना बाहर के खाने को हम घर पे बना के ट्राई करें और घर पे ही हम बाहर के खाने का मज़ा ले सकते हैं। तो दोस्तों पुरानी दिल्ली में जो Parathewaligali है वहाँ पे बहुत वैरायटी के पराठे मिलते हैं। तो जैसे गोभी का पराठा, आलू का पराठा, मूली का पराठा, बहुत तरह के पराठे मिलते हैं वहाँ पे। तो जो आप में से जो वहाँ गया होगा वो ये जानता होगा कि वहाँ कितनी वैरायटी के पराठे मिलते हैं, बहुत ही टेस्टी भी होते हैं। तो दोस्तों देखिए, मैं आज आपके साथ Parathewaligali के कुछ फेमस पराठों की रेसिपी शेयर करूँगी, जो कि मैं आलू का पराठा, मूली का पराठा, मैं इन सब की रेसिपी शेयर नहीं कर रही हूँ क्योंकि ये बहुत कॉमन है, ये सब हम अपने घरों में बनाते हैं। तो आज मैं आपके साथ कुछ बहुत ही चटपटे और बहुत ही तीखे चटपटे पराठों की रेसिपी मैं शेयर करने वाली हूँ, जो कि Parathewaligali के स्पेशल पराठे हैं। तो दोस्तों आप वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा। दोस्तों आप वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा, मुझे पूरी उम्मीद है कि आपको रेसिपी बहुत अच्छी लगेगी और आप सभी अपने घरों में ट्राई भी कीजिएगा और मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको इन पराठों की रेसिपी कैसी लगी। तो आइए देर न करते हुए Parathewaligali के फेमस पराठों की रेसिपी जल्दी से देख लेते हैं।
तो पराठा बनाने के लिए हम सबसे पहले आटा लगा लेते हैं। तो देखिए मैंने यहाँ एक बर्तन में गेहूं का आटा ले लिया है और अब हम इसमें ऐड करेंगे घी, नमक और पानी डाल के हम इसका एक सेमी सॉफ्ट डो तैयार कर लेंगे। तो हमें बस जो हम नॉर्मल घर पे पराठा बनाने के लिए जो आटा लगाते हैं, हमें सेम वैसा ही आटा लगा लेना है।
तो यहाँ पे मैंने आटा रेडी कर लिया है। अब हम इसे ढक के 10 मिनट के लिए अलग रख देंगे और हम तब तक बाकी की तैयारी कर लेंगे। तो मैं जो यहाँ पहला जो पराठा बना रही हूँ वो है पुदीने का पराठा। तो पुदीने का पराठा बनाने के लिए देखिए मैंने तो पुदीने का पराठा बनाने के लिए मैंने यहाँ पे फ्रेश पुदीना ले लिया है और इसे दो से चार बार अच्छे से वॉश कर लिया है। अब हम इसे क्या करेंगे, इसे थोड़ा सा दरदरा पीस लेंगे। तो अगर आप ये काम मिक्सी में भी करना चाहें तो कर सकते हैं, बट आपको पानी नहीं डालना है। हम बस इसे सिंपल ऐसे ही दरदरा पीस लेंगे।
तो दोस्तों अगर आप फ्रेश पुदीना यूज़ करना नहीं चाहते हैं तो आप यहाँ पे पुदीना पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं।
तो ये देखिए मैंने इस तरह से इसे दरदरा ऐसे पीस लिया है या कूट लिया है और हम अब इसे एक बर्तन में खाली कर लेंगे। इसके बाद हम इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे। तो यहाँ पे देखिए मैंने जीरा और साबुत धनिया को पीस लिया है। तो पीसने के पहले मैंने इसे कढ़ाई में हल्का सा भून लिया था एकदम स्लो फ्लेम पे, और उसके बाद मैंने इसे मिक्सी में पीस लिया था। तो हम एक चम्मच यहाँ पे धनिया और जीरे का ये पाउडर इसमें ऐड करेंगे, इससे इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। फिर हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा ग्रेटेड जिंजर, अदरक और थोड़ी सी हरी मिर्च। तो मैंने यहाँ एक हरी मिर्च को बारीक काट लिया था। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे नमक, थोड़ा सा चाट मसाला, थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर। तो मिर्च आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग रख सकते हैं। उसके बाद हम यहाँ ऐड करेंगे एक चम्मच मेल्टेड घी, या अगर आप चाहें तो बटर भी ले सकते हैं। उसके बाद हम सभी चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे, मिक्स कर लेंगे और हमारी पुदीना पराठा की स्टफिंग बनके रेडी है। तो दोस्तों हमारे पुदीना पराठा की स्टफिंग बन के एकदम रेडी है। तो आइए जल्दी से पुदीना पराठा बना लेते हैं। तो मैंने यहाँ आटे में से एक बड़ी लोई ले ली है और इसे हम एक रोटी के साइज़ में बेल लेंगे। उसके बाद हम इसमें स्टफिंग भरेंगे जैसे हम नॉर्मल पराठों में भरते हैं, और फिर उसके बाद हम इसे गोल बेल लेंगे। तो दोस्तों Parathewaligali में जो पराठे जब सेके जाते हैं तो उसे डायरेक्ट देसी घी में डीप फ्राई किया जाता है, बट मैं घर पे इसे डीप फ्राई नहीं कर रही हूँ। मैं इन पराठों को 50% तवा पे सेक लूँगी। उसके बाद मैं एक पैन में देसी घी लेके इन्हें सेलो फ्राई करूँगी। मैं इसे डीप फ्राई नहीं कर रही हूँ। अगर आप चाहें तो आप डीप फ्राई भी कर सकते हैं। तो आप पराठों को अपने पसंद के मुताबिक बेल सकते हैं। तो आप अगर मोटा पराठा खाना चाहते हैं तो आप इसे मोटा रखिए, अगर आप थोड़ा पतला पराठा खाना चाहते हैं तो आप इसे थोड़ा सा पतला बेलिए। तो देखिए जैसा कि मैंने कहा था मैं पराठों को 50% तवे पे सेक लूँगी। उसके बाद मैं इसे पैन में थोड़ा सा घी डाल के सेलो फ्राई करूँगी। तो यहाँ मैंने सेक लिया है। अब मैं यहाँ घी में इसे डाल रही हूँ और मैं इसे सेलो फ्राई करूँगी। इससे ये बहुत ही अच्छा क्रिस्पी भी हो जाएगा और चारों तरफ से अच्छे से सिक भी जाएगा। अगर आप डीप फ्राई करके बनाना चाहते हैं तो आप इसे डायरेक्ट फ्राई करके भी बना सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए मेरा पुदीने का पराठा बन के एकदम रेडी हो गया है। ये बहुत ही अच्छा क्रिस्पी और चारों तरफ से अच्छे से सिक गया है और ये देखिए बन के रेडी हो गया। तो अब हम इसे एक साइड में रख देते हैं और अपने दूसरे पराठे की तैयारी कर लेते हैं। तो दोस्तों मैं जो दूसरा पराठा बना रही हूँ वो बनेगा पापड़।
तो पापड़ पराठा बनाने के लिए हम पापड़ को फ्राई कर लेंगे। उसके बाद हम पापड़ को हाथों से इस तरह से पूरा चूर कर लेंगे, चूरा कर लेंगे इस तरह से देखिए। और उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा पनीर, ज़्यादा ऐड नहीं करना है, बस थोड़ा सा पनीर बाइंडिंग के लिए। और फिर हरा धनिया और थोड़ा सा चाट मसाला। तो आपको इसमें अलग से नमक या कुछ और डालने की ज़रूरत नहीं है। और चाट मसाला भी ऑप्शनल है, अगर आप डालना चाहें तो डाल सकते हैं, वरना आप सीधे पापड़, पनीर और धनिया के साथ इसे बना सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए मैंने सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लिया है और पापड़ की स्टफिंग रेडी कर ली है। अब हम एक लोई लेंगे, आटे में से एक लोई लेंगे और उसे इसमें भर देंगे। फिर हम इसे बेल लेंगे और यहाँ भी आप चाहें तो अपने पसंद के मुताबिक बड़ा छोटा पराठा जैसा बेलना चाहें आप बेल सकते हैं। और वैसे आप इसे थोड़ा सा मोटा ही रखें तो ज़्यादा अच्छा होगा। तो देखिए मैंने यहाँ पे इसे भर लिया है। अब हम इसे बेल लेते हैं और बेलने के बाद सेम मैं इसे पहले तवे पे सेक लूँगी, उसके बाद मैं इसे देसी घी में सैलो फ्राई कर लूँगी। तो यहाँ देखिए हमारा पापड़ का पराठा बन के भी तैयार हो गया है। ये भी एकदम क्रिस्पी बना है और अच्छे से सिक गया है। तो चलिए अब हम तीसरे नंबर के पराठे पे चलते हैं, जो कि है नींबू का पराठा। तो दोस्तों यहाँ देखिए नींबू का पराठा बनाने के लिए मैंने एक बर्तन में नींबू का रस ले लिया है और अब हम इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे। तो हम सबसे पहले इसमें ऐड करेंगे ग्रेटेड जिंजर, अदरक को हम ग्रेट करके ले लेंगे। फिर उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे धनिया पत्ती बारीक कटी हुई। फिर हम इसमें ऐड करेंगे ये जीरा और धनिया का जो पाउडर हमने बनाया था वो। और फिर हम इसमें ऐड करेंगे अनारदाना। तो अनारदाना डालने से इसका टेस्ट और अच्छा हो जाता है, तो आप अनार अनारदाना इसमें ऐड करें। फिर इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा नमक। फिर हमें इसमें ऐड करना है थोड़ा सा चिली फ्लेक्स, आप चाहें तो रेड चिली पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं। और बस इन सभी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ये देखिए हमारे नींबू के पराठे की स्टफिंग बन के रेडी हो गई है। और बाकी पराठों की तरह हम इसमें भी एक लोई ले लेंगे, स्टफिंग भर के बेल के, और इसे पहले तवे पे सेक लेंगे, फिर उसके बाद हम इसे डीप फ्राई कर लेंगे। तो दोस्तों देखिए मैं यहाँ नींबू का पराठा थोड़ा सा अलग तरीके से बना रही हूँ, मतलब मैं इसे स्क्वायर बना रही हूँ। तो यहाँ देखिए मैंने लोई से एक बड़ी रोटी बेल ली है और उसके ऊपर हम ये जो नींबू का स्टफिंग है ये इस तरह से पूरा फैला देंगे। ये देखिए ऐसे। फिर अब हम इसे स्क्वायर पराठा जैसे बनाते हैं उस तरह से इसे पैक कर लेंगे, फोल्ड कर लेंगे।
जैसा कि मैंने आपको वीडियो में बताया कि नींबू का जो पराठा बनता है Parathewaligali में, वहाँ पे उन लोग नींबू का रस यूज़ नहीं करते, वहाँ पे वो साइट्रिक एसिड क्रिस्टल का यूज़ करते हैं। तो ये तो नॉर्मली हम लोग के घर पे अवेलेबल नहीं होता है, तो इसलिए मैंने नींबू का रस यूज़ किया है, जो कि बहुत ही अच्छा ऑप्शन है। बट अगर आपके पास हो साइट्रिक एसिड और या आप अगर मंगवाना चाहें तो आप उससे भी यूज़ कर सकते हैं, उससे भी पराठों का टेस्ट बहुत अच्छा आता है।
दोस्तों अब मैं जो चौथा पराठा बनाने वाली हूँ वो है रबड़ी का पराठा। तो ये भी Parathewaligali में बहुत फेमस है। तो देखिए रबड़ी का पराठा बनाने के लिए हम सबसे पहले तो रबड़ी ले लेंगे, उसके बाद आटे की एक लोई लेंगे और इसे रोटी के साइज़ में बेल लेंगे। फिर उसके बाद हम इसमें रबड़ी की स्टफिंग करेंगे। तो देखिए यहाँ जो रबड़ी के पराठे का जो शेप होता है वो ऑलमोस्ट गुजिया के जैसा ही होता है। तो ये देखिए मैंने यहाँ रोटी बेल लिया है और हम इसमें खूब ढेर सारी रबड़ी की स्टफिंग करेंगे। उसके बाद इसे गुजिया के शेप में ही फोल्ड कर लेंगे कुछ इस तरह से। और हमें इसे क्या करना है, चारों तरफ से अच्छे से प्रेस कर देना है ताकि कहीं से भी ये खुला हुआ ना रहे, नहीं तो फ्राई करने के टाइम पे रबड़ी इसमें से बाहर आ सकती है या फिर इसमें बहुत ज़्यादा तेल अंदर जा सकता है। तो देखिए मैंने इसे चारों तरफ से अच्छे से पैक कर दिया है। उसके बाद अब हम इसे फ्राई कर लेंगे। तो दोस्तों रबड़ी का पराठा बनाने के टाइम पे इसे फ्राई करने के अलावा हमारे पास दूसरा कोई ऑप्शन नहीं है, तो हमें इसे फ्राई करना पड़ेगा। आप चाहें तो डीप फ्राई भी कर सकते हैं, मैं इसे यहाँ सेलो फ्राई कर रही हूँ। तो अब देखिए अब हम इसे दोनों तरफ से सिक जाने तक फ्राई कर लेंगे, उसके बाद हम निकाल लेंगे। तो यहाँ देखिए मैंने चारों पराठे बना के रेडी कर लिए हैं। तो देखिए मैंने यहाँ बनाया है नींबू का पराठा, रबड़ी का पराठा, पुदीने का पराठा और पापड़ का पराठा। तो दोस्तों आपको इसमें से कौन सी पराठे की रेसिपी अच्छी लगी आप मुझे प्लीज़ कमेंट करके कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा। और इस वीकेंड पे आप इन पराठे की रेसिपी को अपने घर पे ज़रूर से ट्राई कीजिए।